नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चटनी की रेसिपी। इस चटनी को मैंने kacche aam और pudina से बनाई हूँ। ये चटनी गर्मियों के लिए बेहद ख़ास है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और झटपट से ये बनके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसे मैं कैसे बनाई हूँ। और अगर आज की मेरी ये चटनी की रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या चाहिए इसे बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने दो kacche aam ली हूँ और यहाँ पर एक चौथाई छोटा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच अजवाइन, पाँच छः लाल मिर्च ली हूँ, बीस पच्चीस पुदीने के पत्ते और यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ली हूँ। सारी चीज़ें आप एक बार फिर से देख लें। अब मैं आम को अच्छे से छील लेती हूँ। आम का सीज़न है तो ये kacche aam आपको कहीं भी मिल जाएंगे। अगर आप गांव में रहते हैं तो पेड़ वगैरह तो होंगे ही, वहाँ से आप लाकर इसको बना सकते हैं, नहीं तो मार्केट में आपको ईज़िली ये kacche aam मिल जाते हैं। अब मैं इसको अच्छे से छील लेती हूँ और इसके बीच में जो बीज होता है उसको निकाल कर और आम के छोटे-छोटे टुकड़े कर लूँगी। तो दोनों आम को मैं अच्छे से छील लेती हूँ। जितने भी इसमें ग्रीन वाले हिस्से हैं सबको हमें छील कर हटा देना है। दोनों आम को मैंने यहाँ अच्छे से छील ली हूँ। अब साफ पानी लेना है और अच्छे से आम को धो लेना है ताकि इसमें जो गंदगी वगैरह हो वो निकल जाए। दोनों आम को अच्छे से धो ली हूँ। अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं ताकि जब हम मिक्सी में इसको पीसे तो अच्छे से ये पिस जाए और इसके बड़े टुकड़े ना रहे। आम के बीच में ये बीज जो देख रहे हैं, इस बीज को हमें निकाल के ही चटनी बनाना है और इस चटनी को आज मैं मिक्सी में बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो सिलबट्टे में भी इस चटनी को पीस सकते हैं। सिलबट्टे में पीसने से काफ़ी ही स्वादिष्ट चटनी बनके तैयार होती है। ऐसे मिक्सी की भी चटनी काफ़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैं सारे आम को काट कर तैयार कर ली हूँ। अब ये जो मसाले ली हूँ, मसाले को हमें भून के डालना है। तो pudina को मैं निकाल दी हूँ। अब यहाँ पे ये सारे मसाले जो हैं इसको हल्का सा भून लेते हैं। pudina को हमें नहीं भूनना है। तो यहाँ गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने दे दी थी। जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दी हूँ और लो फ्लेम पर मिर्ची को पहले थोड़ी देर भून लेना है। इसके बाद ही हमें सारी चीज़ें इसमें डालना है। मिर्ची को मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट भून ली हूँ। अब इसमें जो मैंने मेथी दाना, जीरा और अजवाइन ली थी सबको एक साथ ही डाल दी हूँ और थोड़ा सा इसको भून लेते हैं। तो इसको तब तक भूनना है जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ ना आने लगे। तो मैं आपको आगे दिखाती हूँ।
थोड़ी देर मैंने मसाले को भून ली हूँ और मसालों में से बहुत ही अच्छी अच्छी खुशबू आ रही है और ये मसाला मेरा अच्छे से भून गया है। आप चटकने की आवाज़ भी सुन सकते हो। तो मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ और कढ़ाई अभी गर्म है तो इसी कढ़ाई में अभी हमें थोड़ी देर इसे चलाते हुए और भून लेना है। मसाला अच्छे से भून गया है। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद ही इसे हमें चटनी में डालकर पीसना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मसाले को मैंने इस तरह का भूनकर तैयार की हूँ। मसाले को ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो चटनी थोड़ी करवी करवी लगेगी। तो इसी तरह का भूनकर तैयार करना है। अब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर आम के साथ डालकर इसे हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें ठंडी हो गई है। तो सबसे पहले इसमें हम आम डाल देते हैं। मैंने यहाँ मिक्सी का बड़ा वाला जार ली हूँ क्योंकि चटनी थोड़ी ज़्यादा है तो छोटे जार में नहीं आ पाएगा। अब सारे मसाले भी डाल दी हूँ और यहाँ पे सारे पुदीने को इसमें डाल दी हूँ। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो नमक यहाँ पर मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डालें और बस थोड़ा सा पानी डालकर इस चटनी को अच्छे से हमें पीस लेना है। मिक्सी को अच्छे से चलाकर मैंने यहाँ पर चटनी पीसकर तैयार कर ली हूँ। तो पानी मैंने आपको जितना दिखाई थी उतना ही डाली हूँ, ऊपर से पानी इसमें नहीं डाली हूँ। अब यहाँ एक चम्मच सरसों का तेल डाल दी हूँ। तेल को चटनी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी आम pudina ki chutney बनकर तैयार हो गई है। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप रोटी चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो। और इस चटनी की सबसे ख़ास बात यह है कि गर्मियों में पेट के लिए ये चटनी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप भी इस चटनी को एक बार ज़रूर बना के देखिएगा और अपने अनुभव हमारे साथ भी शेयर कीजिएगा। और आज की मेरी ये चटनी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। Thank you.